Hello everyone, welcome to electrical department. Tata consulting engineer limited की तरफ से एक अपडेट है। जिन स्टूडेंट ने Diploma Engineer Trainee की पोस्ट के लिए असेसमेंट दिया था, उनके पास अब interview के लिए भी Mail आने लगा है और साथ ही पीपीटी के लिए भी Mail आ रहे हैं। तो ठीक पाँच दिन बाद ये Mail आना स्टार्ट हो गया है। तो आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे कि पर्सनल interview और टेक्निकल interview में क्या पूछते हैं और प्री Placement Talk यानी कि पीपीटी क्या है जो कि interview के पहले कंडक्ट कराया जा रहा है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए और वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपके पास interview के लिए Mail आया है कि नहीं आया है। तो सबसे पहले हम आपको वो Mail दिखा देते हैं जो कि टीसीई यानी कि TATA CONSULTING ENGINEER LIMITED की तरफ से आया है। इसके असेसमेंट के बारे में अगर हम थोड़ा सा बताएं आपको तो 25 दिसंबर को, ओ सॉरी 25 नवंबर को इसका असेसमेंट हुआ था काफ़ी स्टूडेंट का, और असेसमेंट भी काफ़ी अच्छा हुआ था। जिनके पास Mail आया है या नहीं आया है आप लोग अपना चेक कर लीजिएगा। Mail यहाँ पर देख सकते हैं जो ये असेसमेंट किया गया था, कंडक्ट कराया गया था, वो P O D dot A I की तरफ से कराया गया था और उन्हीं की तरफ से ये Mail आया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें लिखा गया है कि thank you for your application at Tata consulting engineer since you have been shortlisted for the P I round. P I round का मतलब है यहाँ पर कि पर्सनल interview राउंड के लिए आपको शॉर्टलिस्ट किया गया है और जो TATA CONSULTING ENGINEER LIMITED है उनकी तरफ से कंडक्ट कराया जा रहा है एक प्री Placement Talk. ये प्री Placement Talk क्या है और क्यों इंपॉर्टेंट होता है ये आपको वीडियो में बताएंगे, और प्री Placement Talk में कंपनी आपको क्या बताती है और आपका अपनी कंपनी से क्या क्या चीज़ें पूछ सकते हैं वो सारा कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ ही जो आपका पर्सनल interview है उसके लिए भी बताएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका प्री Placement Talk होगा जो कि यहाँ पर इसमें डेट दिया गया है और टाइम दिया गया है और साथ में लिंक भी दिया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं डेट ऑफ पीपीटी की बात करें तीस नवंबर को ही प्री Placement Talk है। टाइम स्लॉट की बात करें तो साढ़े छः बजे से आठ बजे तक, यानी कि लगभग ये एक से डेढ़ घंटे चलने वाला है और मीटिंग लिंक यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसमें कि प्री Placement Talk क्या होता है, क्योंकि ये आज के डेट में शाम को साढ़े छः बजे से ये स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए प्री Placement Talk आप ध्यान से सुनिए, आपको समझ में आ जाएगा और आपको क्या क्वेश्चन पूछने हैं वो भी आपको हम बता देंगे। ठीक है, देखिए प्री Placement Talk इसको शॉर्ट में बोला जाता है पीपीटी। ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, अगर आप किसी भी कंपनी को ज्वाइन कर रहे हैं तो उसके बारे में इस उस कंपनी के बारे में जानने का ये बेहतरीन चांस होता है कि आप कंपनी के जो मेन होते हैं रिप्रेजेंटेटिव जो होते हैं उन्हीं से आप पूछ सकते हैं। ठीक है, देखिए जो प्री Placement Talk होता है एक ऐसा सेशन होता है जो कंपनीज कॉलेज कैंपस या कॉलेज कैंपस पर ऑर्गेनाइज करते हैं या फिर ऑनलाइन माध्यम से भी ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो यहाँ पर जो आपका है वो जूम मीटिंग पर आपको देखने को मिलेगा। ये जो प्री Placement Talk होता है ये प्लेसमेंट प्रोसेस जो होता है उसके शुरू होने से पहले होता है और इस टॉक में कंपनी के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो स्टूडेंट के साथ इंटरेक्ट करते हैं, अप, अपने कंपनी की कल्चर, उनकी वैल्यूज़ क्या हैं और वर्क एनवायरनमेंट और आपकी जॉब अपॉर्चुनिटी क्या है, इन सब के बारे में आपको जानकारी देते हैं। और ये जो प्री Placement Talk होता है कंपनी को अपने ऑर्गेनाइजेशन को दिखाने, उनके और उनके कंपनी के द्वारा क्या-क्या चीज़ें ऑफर की जा रही हैं उस रोल के लिए, ये चीज़ें आपको बताने के लिए और स्टूडेंट के किसी भी सवाल को जवाब देने के लिए। तो आपके पास भी मौका होता है कि कंपनी के बारे में आपको जो भी नॉलेज चाहिए वो वो वहाँ पर आप उनसे पूछ सकते हैं। ठीक है, प्री Placement Talk में ज़्यादातर फ़ायदा जो होता है वो स्टूडेंट्स को ही होता है। ठीक है, वो कंपनी के सारे इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये था आपका प्री Placement Talk. ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि पर्सनल interview में क्या पूछते हैं और interview हमको इंग्लिश में देना चाहिए या फिर हिंदी में देना चाहिए। तो देखिए, अभी इसमें एक ही Mail आया है कि प्री Placement Talk के लिए डेट और टाइम दिया गया है। पर्सनल interview के लिए कोई इन्फॉर्मेशन अभी नहीं आया है कि मतलब कब डेट और टाइम होगा, लेकिन इसमें Mail में लिखा गया है कि आप पर्सनल interview के लिए शॉर्टलिस्टेड हैं। देखिए, पर्सनल interview के दौरान आपसे कई टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जो कि आपके स्किल से, आपके बैकग्राउंड से, आपके एक्सपीरियंस से, ठीक है, इन सबसे रिलेटेड हो सकता है। यहाँ पर हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं interview में। ठीक है, इसमें आपको पूछा जा सकता है can you tell me about yourself, ये एक नॉर्मल सा क्वेश्चन होता है, इसका जवाब आप इंग्लिश या हिंदी में देंगे ये आपको हम आगे में बताएंगे। ठीक है, इसके अलावा पर्सनल interview में पूछ सकते हैं कि what are your strength and weakness, ठीक है, what do you want to work for this company, आप इस कंपनी के लिए ए, क्या करना चाहते हैं, इस ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर पूछा सकता है कि where do you see yourself in five years, आप, आप, आप स्वयं को पाँच ईयर के बाद कंपनी में कुछ कैसा मतलब कि किस तरह से देखते हैं। ठीक है, इसके बाद पूछा सकता है कि what do you handle stress और how do you handle stress और प्रेशर। ठीक है, इसके अलावा what skills do you bring to this role, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जो कि पर्सनल खुद स्वयं से ही रिलेटेड, आपसे रिलेटेड होते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन की आप लोग तैयारी कर सकते हैं। काफ़ी सारे वेबसाइट हैं, काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल्स हैं, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, अब डायरेक्ट हम बात कर लेते हैं टेक्निकल interview में क्या पूछा जाता है और टेक्निकल interview कैसे होता है। ठीक है, अगर हम बात करें इसमें जो आपका टेक्निकल interview जो होता है उसमें आप जिस भी ब्रांच से अप्लाई करते हैं उसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर हम बात करें टेक्निकल interview में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग यानी कि इलेक्ट्रिकल ब्रांच से आपने अप्लाई किया है तो कुछ कॉमन टॉपिक्स आपको बता देते हैं जहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे कि आपका हो गया बेसिक कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन, इलेक्ट्रिकल के बेसिक कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके बाद सर्किट एनालिसिस से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इलेक्ट्रिकल मशीन के क्वेश्चन हो सकते हैं, पावर सिस्टम के, कंट्रोल सिस्टम के, इंस्ट्रूमेंटेशन के, इलेक्ट्रॉनिक्स से, फिर या फिर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से, रिन्यूएबल एनर्जी, ये काफ़ी सारे टॉपिक हैं, इन सबसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और इन सबका क्या एप्लीकेशन है इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा टेक्निकल interview में। टेक्निकल interview में क्या क्वेश्चन हो सकता है, क्वेश्चन और उसका आंसर का एक पीडीएफ है हमारे पास, वो आपको हम शेयर कर देंगे, वो आपके लिए हेल्पफुल होगा। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि आपको interview इंग्लिश में देना है या फिर हिंदी में। देखिए, पर्सनल interview हो या जो आपका टेक्निकल interview हो, जो टॉप एमएनसी कंपनी होती है उनमें जो interview कंडक्ट कराया जाता है वो इंग्लिश में ही कंडक्ट कराया जाता है। अगर आप इंग्लिश में कंफर्टेबल हैं और आपको लगता है कि आप अपने थॉट और आंसर उसमें इफेक्टिवली एक्सप्रेस कर सकते हैं उनको, तो इंग्लिश ही यूज़ करना ज़्यादा बेटर होता है। लेकिन अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल फील करते हैं और इंटरव्यूअर भी हिंदी में कंफर्टेबल है तो आप हिंदी में भी interview दे सकते हैं। interview शुरू होने से पहले आप उनसे अच्छे से पूछ सकते हैं कि किस लैंग्वेज में हम interview लेना आप पसंद करेंगे, क्वेश्चन पूछ भी सकते हैं अच्छे से। और याद रखें कि आपको वो लैंग्वेज चूज़ करना चाहिए जिसमें आपको टेक, आप अपने टेक्निकल स्किल या फिर आप स्वयं को कैसे व्यक्त कर सकते हैं उसमें आप कॉन्फिडेंट हो। ठीक है, तो आप हिंदी या इंग्लिश दोनों को ही यूज़ कर सकते हैं, वो आपको सिचुएशन के अकॉर्डिंग हैंडल करना है। तो ये था आप TATA CONSULTING ENGINEER LIMITED की जो Mail आया है उसके बारे में।
आगे जो भी अपडेट आएगा वीडियो के माध्यम से और Telegram पर हम इन्फॉर्म कर देंगे। आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप और Telegram ग्रुप जो है वो ज्वाइन करना न भूलें। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।